बच्चे जो शहर की तरफ मूव करना चाहते हैं, खेती किसानी से दूर हो रहे हैं, पढ़ाई के साथ साथ, खेल के साथ साथ, तो ऐसे में बच्चों को खेती की तरफ, चाहे शहर के बच्चे हों या गांव के बच्चे हों, कैसे वो फार्मिंग की तरफ आगे बढ़े, इनोवेशन की तरफ आगे बढ़े। आपको क्या लगता है कैसे इनको अवेयर किया जा सकता है, क्या-क्या टूल्स अपनाए जा सकते हैं, कैसे इनसे इंटरेक्ट किया जाए स्कूल कॉलेजेस में, क्या हो कि जिससे बच्चे।
जो भी इंटरनेशनल गेम्स में गोल्ड सिल्वर ब्रॉन्ज लाएंगे, ओलंपिक में लाएंगे, उनको डायरेक्ट विदाउट किसी एग्जाम के, विदाउट किसी फिजिकल और उसके पास किए डायरेक्ट उनको अपॉइंटमेंट किया जाएगा। देखिए, अब बड़ी विषम परिस्थिति आ गई है। अभिभावक तो चाह रहे हैं कि बच्चे फिजिकल करें, मेंटल मजबूत रहें, लेकिन इंटरनेट और ये सब जो मोबाइल और उसका आ गया है, इससे बच्चों का ही रुझान कम हो गया है।
अच्छा, आप चूंकि पुलिस डिपार्टमेंट में हैं, पुलिस में करियर कैसे बना सकते हैं बच्चे? जैसे कि मुख्यमंत्री जी कहते भी हैं या सरकारें कहती भी हैं कि आ, हम पुलिस में भर्ती करेंगे या कर भी रहे हैं, अभी एग्जाम होने वाले हैं। आईएएस पीसीएस बनने की ललक हो या पुलिस विभाग में आने की बात हो, मन में कोई कसक रहती थी कि कहीं अगर फेल हो गया तो? नमस्कार, मैं हूं आलोक शुक्ला और आज हम आपसे एक ऐसी शख्सियत के साथ जुड़े हैं जो एसटीएफ में डिप्टी एसपी हैं, जिन्हें दो डीजीपी मेडल मिल चुका है, इसके साथ ही तीन राष्ट्रपति वीरता पुरस्कार मिल चुका है और एक मुख्यमंत्री पुरस्कार मिल चुका है, जो वॉलीबॉल संघ के उपाध्यक्ष हैं और इसके साथ ही साथ जो पीपीएस एसोसिएशन है उसके सेक्रेटरी भी हैं। बहुत महत्वपूर्ण व्यक्ति हैं, देवरिया से मूलतः हैं, लेकिन एक बात जो सबसे बढ़िया वो कर रहे हैं वो ये कि बच्चों में Sports Education कैसे बढ़े, कैसे sports के प्रति लोग जागरूक हों, इसके लिए बहुत विशेष काम कर रहे हैं। हमारे साथ DK Shahi जी मौजूद हैं। सर, आपका हमारे इस यूट्यूब चैनल पर बहुत बहुत स्वागत है।
थैंक यू आलोक भाई।
अच्छा, मैं जब आपके बारे में पढ़ रहा था, थोड़ा सा रिसर्च कर रहा था, तो मैंने पाया कि आप देवरिया के रहने वाले हैं और इलाहाबाद यूनिवर्सिटी पढ़ने गए आप। आमतौर पर देवरिया के लोग जो है वो गोरखपुर यूनिवर्सिटी में ही पढ़ लेते हैं। तो आपका रुख कैसे हुआ, कैसे मन किया कि इलाहाबाद यूनिवर्सिटी की तरफ रुख किया जाए?
जब हम लोग छात्र जीवन थे, इंटर में देवरिया से कर रहा था, तो वहाँ तमाम लोग मिलते थे, बताए कि इलाहाबाद में I S P C S बनने के बड़े चांसेज हैं, अच्छी कोचिंग है और प्रयागराज यूनिवर्सिटी अपने आप में बहुत पुराना यूनिवर्सिटी, बहुत माना जाना यूनिवर्सिटी है। वहाँ पढ़ने वाले लोग मैक्सिमम I S और I P S होते हैं। इसी ललक में या लालसा में हम लोगों का भी अट्रैक्शन प्रयागराज यूनिवर्सिटी की तरफ हुआ और हम लोग वहाँ अपना बीए में अपना एडमिशन कराए।
जब ग्रेजुएशन में आप वहाँ पहुँचे तो गांव देश में बड़ी चर्चा होती रही, बहुत लोग फेल भी होते हैं, बहुत लोग पास भी हो जाते हैं। इलाहाबाद यूनिवर्सिटी में आपके दौर में हम मैंने सुना है कि वहाँ जो है थर्ड डिवीजन लोग पास होते थे या किसी तरीके से बड़ा सख्ती होती थी, मैंने ऐसा सुना है। ऐसे में आईएएस पीसीएस बनने की ललक हो या पुलिस विभाग में आने की बात हो, मन में कोई कसक रहती थी कि कहीं अगर फेल हो गया तो?
देखिए, डर तो बना ही रहता था, लेकिन हम लोग मेहनत से अपना पढ़ाई करते थे और हम लोग ग्रामीण पृष्ठभूमि से थे, तो हम लोगों का लगाव sports के भी तरफ था। तो मैंने इलाहाबाद यूनिवर्सिटी से दो बार ऑल इंडिया यूनिवर्सिटी खेला, एक बार मुंबई गया, एक बार रांची गया। खेल में भी हम लोगों का बराबर योगदान रहता था, यूनिवर्सिटी के हर उसमें हम लोग भाग लेते थे, हॉस्टल में भी टूर्नामेंट हुआ करता था। फिर पढ़ाई की तरफ भी हम लोगों का, चूंकि हम लोग ये मान के गए थे कि हमको आईएएस बनना है, पीसीएस बनना है, तो हम लोग पढ़ाई भी उतनी ही लगन से करते थे जितना कि sports का, दोनों साथ साथ चलता था।
ये बड़ी इंटरेस्टिंग बात आपने बताई। जैसे गांव में आमतौर पर ये चर्चा होती है कि जैसे मैं अपना ही ले लूं तो एक पढ़ाई, जैसे मैं बीएचयू में जब पढ़ने के लिए पहुंचा तो एक घर से कह दिया गया था कि नहीं पढ़ाई ही करो, खेलने के प्रति उतने जागरूक अभिभावक नहीं थे। ऐसे में गांव के उन लोगों को आप क्या कहना चाहेंगे जो खेल के प्रति जागरूक नहीं रहते हैं, खेल में कैसे रुचि बढ़े बच्चों की, उसके लिए आप क्या कहना चाहेंगे?
देखिए, पहले खेल के नाम से लोगों को डरवाया जाता था, मतलब कहा जाता था पढ़ोगे लिखोगे बनोगे ना बाप, खेलोगे कूदोगे होगे खराब। अब वह चीज़ बदल चुकी है। इधर गवर्नमेंट ने दो परसेंट sports कोटा कर दिया है, चौबीस पद गजटेड का अलग कर दिया गया लोक सेवा आयोग के परिधि से। जो भी इंटरनेशनल गेम्स में गोल्ड सिल्वर ब्रॉन्ज लाएंगे, ओलंपिक में लाएंगे, उनको डायरेक्ट विदाउट किसी एग्जाम के, विदाउट किसी फिजिकल और उसके पास किए डायरेक्ट उनको अपॉइंटमेंट किया जाएगा। उदाहरण देख लीजिए, अभी ललित उपाध्याय जी हैं, डिप्टी एसपी हुए हैं, अभी करंट में रामपाल जी खेल के आए, मेरे ख्याल से उनको भी क्लास टू का पद अभी मिल ही जाएगा। तो दो परसेंट अदर क्लरिकल जो है पोस्ट है, उन सबों में भी गवर्नमेंट ने हर विभाग में कर दिया। अभी पुलिस में पाँच सौ चालीस करीब भर्ती हुई है, जिसमें मेरे गेम का वॉलीबॉल का कम से कम दस लड़के और दस लड़कियों का सिलेक्शन हुआ है। अभी फिर वैकेंसी आई, बीस लड़कों का दस लड़कियों का फिर वैकेंसी आया है, तो लगातार जॉब भी मिल रहा है। तब वो स्थिति नहीं रही कि खेल के आदमी खराब होगा, खेल में भी आप करियर बना सकते हैं। और मैं ग्रामीण पृष्ठभूमि से, लेकिन मेरे घर पे मेरे पिताजी भी स्पोर्ट्समैन थे, मेरी बहन भी नेशनल प्लेयर थी, मेरे भाई भी स्पोर्ट्समैन थे, मेरे गांव में भी वॉलीबॉल की टीम हुआ करती थी, बहुत अच्छी टीम हुआ करती थी उस जमाने में। तो हम लोगों का लगाव खेल के प्रति था, लेकिन एक ये लगता था कि कहीं ऐसा है खेल रहे हैं तो हमारा पढ़ाई कमजोर ना हो जाए या हमको जॉब ना मिले, तो हम इसीलिए पढ़ाई पर ही भी उतना ही ध्यान देते थे हम लोग।
चलिए, ये बड़ी इंटरेस्टिंग बात आपने बताई कि पिताजी भी sports से जुड़े हुए थे, परिवार में और लोग भी, तो पिटाई तो नहीं हुई, हुई होगी आपकी खेलने के लिए?
कभी कभी पिटाई तो हो गई है बचपन में, लेकिन बहुत स्ट्रिक्टली नहीं था कि खेलना नहीं है और ज़्यादा नहीं खेलना है, पढ़ाई भी करना है, इसके लिए थोड़ा भी सख्ती हुई थी।
लेकिन एक चीज जो समझ में आती है कि जैसे आप कह रहे हैं कि कभी-कभी पिटाई हो जाती थी, अब अपने बच्चों को आप देखते हैं या अन्य बच्चों को आप देखते हैं, अभिभावक किस तरह से उनके जहन में जो परिवर्तन आया है, जो चेंजेस आए हैं, उसको आप कैसे देखते हैं? क्या अब जो अभिभावक हैं वो sports को लेकर थोड़े जागरूक हैं, बच्चों की पिटाई नहीं करते हैं खेलने?
देखिए, अब बड़ी विषम परिस्थिति आ गई है। अभिभावक तो चाह रहे हैं कि बच्चे फिजिकल करें, मेंटल मजबूत रहें, लेकिन इंटरनेट और ये सब जो मोबाइल और उसका आ गया है, इससे बच्चों का ही रुझान कम हो गया है। वो तमाम चीज़ें नेट पर देख रहे हैं, इंस्टाग्राम चला रहे हैं, Facebook चला रहे हैं, व्हाट्सअप चला रहे हैं। शाम में पहले देखिए ग्राउंड में भीड़ लगी रहती थी, अब वो भीड़ कम दिख रही है। कारण है, सबसे बड़ा कारण ये इंटरनेट, ये Facebook, ये व्हाट्सअप। गार्जियन में तो है कि हमारा बच्चा जाए, स्वस्थ रहे, खेले, अब खेल में भी संभावना है। गार्जियन, कई गार्जियन स्टेडियम वगैरह हम लोग जाते हैं, लेके आते हैं बच्चों को, लेकिन बच्चों का ही रुझान मैंने जहाँ तक देखा अब खेल के प्रति कुछ कम हो रहा
मतलब अब वो पैराडाइम शिफ्ट हो गया है। जो पहले अभिभावक कहते थे कि हम जो है खेलो मत, अब पढ़ाई करो, जो आपने अभी कहा कि पढ़ोगे लिखोगे होगे नवाब, खेलोगे कूदोगे होगे खराब, तो जो आपने ये कहा वो सोच अब बदल गई है, लेकिन बच्चे इंटरनेट के जाल में फंस गए हैं।
है। बिल्कुल एकदम सही है, यही सत्य है। गार्जियन तो चाह रहे हैं कि बच्चे खेलें, sports में भी अपना लाइफ बनावें, बना भी रहे हैं लोग, जो कर रहा है उसका लाइफ बन भी रहा है, लेकिन बच्चों का रुझान जो मैं देखा हूँ, उनको थोड़ा सा अवेयर करने की जरूरत है कि ये नेट वगैरह से थोड़ा सा दूरी बनाएं।
आपको क्या लगता है कैसे इनको अवेयर किया जा सकता है, क्या-क्या टूल्स अपनाए जा सकते हैं, कैसे इनसे इंटरेक्ट किया जाए स्कूल कॉलेजेस में, क्या हो कि जिससे बच्चे मोबाइल से थोड़ी दूरी बना लें और फिजिकल एक्सरसाइज हो या sports का जो फिजिकल वर्क हो उसको करें?
इसको देखिए, इसको घर से लेके स्कूल तक इसके लिए व्यवस्था करनी पड़ेगी। बच्चों को थोड़ा मोबाइल से दूरी बनानी पड़ेगी। आपको ये केयर करना पड़ेगा। आप बच्चा आया, आते ही बस्ता रखा, बैग रखा, खाना खाया और मोबाइल लेके शुरू हो गया। तो ये आपकी प्राइमरी ड्यूटी आपकी बनती है कि इस चीज़ को आप केयर करिए और बच्चों को थोड़ा सा मोटिवेट करिए मोबाइल पर, इसके परिणाम दुष्परिणाम के विषय में बताइए और कॉलेज में भी थोड़ा सा इसके विषय में उनको बताया जाए कि इससे आपका करियर बनेगा नहीं बल्कि बिगड़ सकता है। उतना ही यूज करिए जितना आपको आवश्यकता हो।
अच्छा, जैसे हम एक बात करते हैं, आपने बताया भी कि स्कूल कॉलेजेस में सिखाया जाना चाहिए, ठीक बात है, सिखाया जाना चाहिए, लेकिन एज अ पुलिस अफसर एसटीएफ में आप हैं, बहुत सारे अपराध भी ऐसे हो जाते होंगे इंस्टाग्राम और इनके चलते, उसमें आप क्या पाते हैं कि बच्चे कभी गलती से उस तरफ मुड़ जाते हैं या जानबूझकर मुड़ जाते हैं? जो फ्रिक्शन ऑफ सेकंड में जो रिएक्शन का टाइम उनका होता है उसको वो कैसे नियंत्रित करें तो बच सकते हैं ऐसी चीजों से?
दोनों चीजें, जानबूझ के भी जा रहे हैं और गलती से भी जा रहे हैं। आप देखते होंगे हनी ट्रैप, तमाम चीज़ें इस तरह का है। इंस्टाग्राम पर अपनी आईडी बना दिया, बता दिया मैं फला हूँ फला हूँ, बहुत बड़ा लंबा चौड़ा परिचय, तो बच्चे तो लड़का या लड़की देख नहीं रहा वो क्या है, वो तो इंस्टाग्राम के माध्यम से जुड़ रहा है। आप देखते होंगे पाकिस्तान में इंस्टाग्राम से उससे जुड़ रहे हैं और वहाँ की लड़कियाँ यहाँ चली आ रही हैं, उनके उसमें जाल में फंस गए। तो ये बहुत ही मतलब खतरनाक स्थिति है। और फिर कुछ लोग हैं जिनके पास हर चीज़ है, वो शौक से भी अपना पूर्ति करने के लिए कि किसी को पैसा चाहिए, किसी को मतलब तमाम चीज़ें हैं, उसके लिए जुड़ जा रहे हैं, तो उस उधर की तरफ अट्रैक्ट हो जा रहे हैं और फिर अपना लाइफ चौपट कर ले रहे हैं।
जैसा कि आपने अपने बारे में बहुत सारी चीजें बताई भी कि गांव में कैसे आप निकले, गांव में जब खेती वगैरह करते थे आप, तो देवरिया साइड में क्या-क्या बढ़िया होता था उस समय और अब क्या होता है?
बिल्कुल करते। देखिए, देवरिया साइड में जो लैंड है वहाँ हर चीज़ आप उपजाऊ उपजाऊ ज़मीन है, वहाँ धान, गेहूँ और ये सब फल फ्रूट्स, ये सब चीज़ें सब चीज़ आप पैदा कर सकते हैं। वहाँ की मिट्टी बहुत अच्छी है।
जी। तो उस दौरान जो गांव से आपके जो गांव के लोग होंगे, अभी भी आप जुड़े ही होंगे निश्चित तौर पर, ऐसे में बच्चे जो शहर की तरफ मूव करना चाहते हैं, खेती किसानी से दूर हो रहे हैं, पढ़ाई के साथ साथ खेल के साथ साथ प्रधानमंत्री जी, मुख्यमंत्री जी का भी मोटिव है। अभी पंद्रह अगस्त यानी स्वतंत्रता दिवस वाले दिन उन्होंने कहा भी कि किसान जो है मजबूत होने चाहिए, और एक उन्होंने फ्रेज यूज किया, जय जवान जय किसान जय विज्ञान के बाद जय अनुसंधान की बात उन्होंने पिछले दिनों कही है। तो ऐसे में बच्चों को खेती की तरफ, चाहे शहर के बच्चे हों या गांव के बच्चे हों, कैसे वो फार्मिंग की तरफ आगे बढ़े, इनोवेशन की तरफ आगे बढ़े?
देखिए, फार्मिंग चूंकि अब ज़मीनें छोटी छोटी बच गई हैं, ऐसी लैंड नहीं है पूर्वांचल में कि बड़े फार्म हाउस हो और उसमें इतना इन्वेस्ट करके इतना वो निकाल सकें कि उनका अच्छे से हो जाए। छोटी छोटी ज़मीनें हैं, वो जिस सिस्टम में छोटे छोटे किसान हैं वही करेंगे। जो नई पीढ़ी है वो जल्दी किसानी और खेती की तरफ अग्रसर नहीं, वो सब चाहते हैं कि हम पढ़ें लिखें, बाहर निकलें और नौकरी करें, तो नौकरी को बेटर समझ रहे हैं किसानी से। इसके लिए गवर्नमेंट को नए अनुसंधान, नया सब डेवलपमेंट करना होगा और नई चीज़ें किसानों को देनी होंगी, सुविधाएं देनी होंगी, तभी किसानी की तरफ लोग अग्रसर होंगे।
अच्छा, आप चूंकि पुलिस डिपार्टमेंट में हैं, पुलिस में करियर कैसे बना सकते हैं बच्चे? जैसे कि मुख्यमंत्री जी कहते भी हैं या सरकारें कहती भी हैं कि आ, हम पुलिस में भर्ती करेंगे या कर भी रहे हैं, अभी एग्जाम होने वाले हैं। ऐसे में आप कैसे देखते हैं कि पुलिस में करियर कैसे युवा बनाए?
पुलिस में युवा को करियर बनाने के लिए पढ़ाई के साथ साथ अपने शारीरिक क्षमता को भी डेवलप करना होगा। पुलिस में तमाम एग्जाम होते हैं, डिपार्टमेंटल परीक्षाएं होती हैं, आप अपने करेक्टर को अच्छा रखिए, अच्छा काम करिए, आपको पुलिस विभाग में पुरस्कृत भी किया जाएगा, प्रमोट भी किया जाएगा। तो आप अच्छा काम करके पुलिस विभाग में आगे बढ़ सकते हैं, मेहनत कर सकते हैं, मेहनत करिए और आगे बढ़िए।
देखिए बच्चों, जिस तरह से DK Shahi सर बता रहे हैं कि आप फिजिकल भी अपना ठीक रखिए, एक्सरसाइज बढ़िया से करिए, मेंटली स्ट्रांग होना बहुत ज़रूरी है, तमाम विषयों पर आप ध्यान दीजिए। अच्छा, मैंने बिल्कुल शुरू में आपके बारे में जब अपने दर्शकों को बताया तो उसमें हमने कहा कि लगभग 35 से 40 बच्चों को आप sports का ट्रेनिंग भी दिलाते हैं, खासकर वॉलीबॉल से संबंधित, क्योंकि आप खुद जो है नेशनल खेले हुए हैं और यूनिवर्सिटी की तरफ से भी खेलने गए हैं, तो कैसे देखते हैं वॉलीबॉल में करियर को लेकर के अगर बात करें तो भविष्य क्या लगता है आपको?
जी जी जी। देखिए, पहली बात मैं आपको बता दूं कि हम लोग बहुत एवरेज फैमिलीज थे, यूनिवर्सिटी का दौर हो या स्कूल में जब नेशनल खेलने में गया, कलकत्ता गया था स्कूल में जब मैं था एट्थ नाइन्थ में, तो मैं नेशनल खेला कलकत्ता में, साल्ट लेक स्टेडियम में खेला था। बड़ी अभाव की जिंदगी होती है और खिलाड़ी बहुत अभाव में जीता है। उस समय हम लोगों को यूनिवर्सिटी से किट मिल जाता था, बॉल मिल जाता था, बड़ी खुशी होती थी। हम लोग बाल छुपा छुपा कर रखते थे, बाल मेरा फटने न पाए। मतलब मेरा कहना स्पोर्ट्समैन बहुत अभाव में रहता है। जब हम लोग नौकरी में आए, ईश्वर ने इस लायक बना दिया कि हम लोग स्पोर्ट्समैन भी हैं, दस मित्र दोस्त अच्छे हैं, हमारे सहयोगी अच्छे हैं, जो मुझे वो कहते हैं कि मैं आपकी मदद करूंगा, आप करो, इस चीज को आगे बढ़ाओ। तो मैं अपने उससे नहीं करा, अपने मित्रों के भरोसे में इस चीज को मैंने सोचा, एक प्लान बनाया, घर पे मैंने बात की, अपने मित्रों से बात किया, तो मैंने एक एकेडमी खोला जिसमें था इन बच्चों को पढ़ाया जाएगा, निःशुल्क ट्रेनिंग दी जाएगी, इनको सारी व्यवस्था दिया जाए ताकि ये नेशनल इंटरनेशनल बने, इनको अच्छा किट दिया जाए, अच्छा जूता दिया जाए, बॉल दिया जाए। तो एक मेरे मन में एक, एक भाव पैदा हुआ और उसके तहत मैंने अपने मित्रों से सबसे वो संपर्क किया, उन लोगों ने मुझे आश्वासन दिया और फिर हम लोग ये तीस चालीस बच्चों का एक कैंप चला रहे हैं, उनको पढ़ा रहे हैं और उनको खेलने का अच्छा कर रहे हैं। मैक्सिमम बच्चे हमारे नेशनल खेले हैं। अभी पिछला गोल्ड मेडल उत्तर प्रदेश का हमारी सीनियर टीम ने जीता है, लड़कियां थर्ड प्लेस लाई हैं, लड़के फर्स्ट लाए हैं यूपी में, ये बहुत बड़ी उपलब्धि है। रेलवे की टीम में सात सात प्लेयर इंटरनेशनल है, उत्तर प्रदेश पुलिस में सात प्लेयर इंटरनेशनल है, उत्तर प्रदेश पुलिस को हमारी टीम हराई है। सोचिए, जिसमें सात वर्तमान के इंटरनेशनल इंडिया खेले हुए प्लेयर हैं, उसको महाराणा प्रताप एकेडमी की टीम मैनपुरी में अभी पिछला टूर्नामेंट सीनियर स्टेट में हराई है।
चलिए, ये तो बहुत बहुत अच्छी बात है, उसके लिए आपको बधाई भी दे रहे हैं।
Thank you.
बच्चे जो है आगे बढ़ें, जिस तरह से आप बता रहे हैं, जिस तरह से अभिभावक आज के दौर में आप तमाम जगहों पर देखते होंगे, ये बड़ा गंभीर विषय मैं आपसे बात करना चाहता हूँ, क्योंकि आप पुलिस विभाग में हैं, आप ऐसे केसेस देखते आए हैं, देखते होंगे कि कई बार अभिभावक इतना प्रेशर क्रिएट कर देते हैं कि बच्चे सुसाइड की तरफ आगे बढ़ जाते हैं।
जी।
जैसे कोई बच्चा 85% पाया तो लगता है कि उसके अब जो गार्जियंस हैं वो चाहते हैं कि मेरा 99 क्यों नहीं पाया, 98 क्यों नहीं पाया, तो बच्चे को डांटने लगते हैं।
जी।
ऐसे में आप क्या कहना चाहेंगे, किस तरह का सुझाव देना चाहेंगे जिससे बच्चा जो है अपने मूल स्टेज में रहे, जो उसका बेसिक स्वभाव है उसमें रहे और वो आगे बढ़ पाए, देश के लिए कुछ कर पाए, प्रदेश के लिए कुछ कर पाए।
देखिए, ऐसे अभिभावक धोखा खा जाएंगे। अभिभावक को बच्चे की मानसिकता को रीड करना पड़ेगा। एक बहुत बड़ा फिलोसफर था, ब्रेडले नाम था उसका, था my station and its duties, मेरा स्थान और तत्संबंधी कर्तव्य। जैसे डॉक्टर है तो इंजीनियर काम ना करे, इंजीनियर है तो प्रोफेसर काम ना करे, मतलब जिसका जो स्थान हो। मेरा ये कहना है बच्चा का जिसमें रुचि हो, खेलने में हो, साइंस में हो, फिजिक्स में हो, केमिस्ट्री में हो, हिंदी में हो, लेखन में हो, आर्ट में हो, उसको उस फील्ड में जाने दें। जबरदस्ती थोपेंगे तो पहली बात बच्चा कंसंट्रेट नहीं हो पाएगा, कंसंट्रेट नहीं हो पाएगा तो फिर वो कुछ गेन नहीं कर पाएगा, फिर वो भविष्य का असफल छात्र, असफल व्यक्ति, असफल पुरुष कहलाएगा। तो गार्जियन को बच्चे की मानसिकता को देखनी होगी, वो जो चीज पसंद करता है, जो पढ़ाई जिस क्षेत्र में जाना चाहता है उसको उस क्षेत्र में जाने दे और उसका पूरा सहयोग करें, तभी वो सफल हो पाएगा। नहीं तो बच्चा कुंठित हो जाएगा और साथ से ग्रस्त हो जाएगा और तमाम उल्टे सीधे डिसीजन लेने को मजबूर हो जाएगा।
ठीक बात है, ये तो आप बता रहे हैं कि उसके मूल स्वभाव को रखें। मान लीजिए कई बार ये भी होता है कि बच्चे की रुचि मान लीजिए कि क्रिकेट खेलने में है सपोज, क्योंकि हमारे देश में बड़ा प्रचलित गेम है ये, क्रिकेट में है, अब वो क्रिकेट खेल रहा है, उसका सिलेक्शन नहीं हो पा रहा, वो उसकी रुचि है क्रिकेट में, लेकिन वो अपना हंड्रेड परसेंट नहीं दे पा रहा है।
हाँ। हाँ। जी।
इसी तरीके से मान लीजिए वो साइंस एंड टेक्नोलॉजी की पढ़ाई में, मान लीजिए फिजिक्स केमिस्ट्री मैथ में वो जा रहा है, उसकी रुचि भी है, लेकिन वो इच्छित परिणाम भी नहीं दे पा रहा है, जो डिजायरेबल रिजल्ट है वो नहीं आ रहा है जो वो बच्चा चाहता है।
हाँ। देखिए, अभिभावकों से बात करनी चाहिए कि भाई आप क्या इसके सिवा कुछ और भी कर सकते हो, आपके पास ऑप्शन है। अगर वो बच्चा ऑप्शन बताता है तो फिर उस पर भी उसके गार्जियन को विचार करना चाहिए। भाई साइंस में अगर फेल हो जा रहा है तो उसको देखो हिस्ट्री में तो पढ़ सकते हो, एंथ्रो पढ़ सकते हो, डिस्कस करें कि आप कौन सब्जेक्ट, गेम में अगर आप क्रिकेट में नहीं हो रहे हो तो फुटबॉल खेल सकते हो, उसका और कोचेस से राय ले और जो स्पेशलिस्ट हैं, एक्सपर्ट हैं, राय ले, बच्चे को भी बात कराए तो बच्चे को जो स्पेशलिस्ट होगा, coach होगा या teacher होगा, उसको जो मोटिवेट करेगा या जो परामर्श देगा, एडवाइस करेगा, जरूर बच्चा मानेगा। क्या उसके बाद की जो संभावना है उस पर विचार करें, अगर है तो बच्चा, teacher, coach और अपना आपसी सहयोग से फिर उसको चेंज करें।
मुझे एक कॉन्सेप्ट याद आया, हम लोग पॉलिटिकल साइंस में हमारे एक प्रोफेसर साहब थे, प्रोफेसर आर पी पाठक जी, बी एच यू के, वो उन्होंने टीलियोलॉजी एक कॉन्सेप्ट पढ़ाया था, जिसमें आ, मैं दर्शकों को भी बता दूं, उसमें यह है कि जो ओक का बीज होता है या जो बरगद का बीज होता है बहुत छोटा होता है, लेकिन उसका पेड़ बहुत विशालकाय होता है, वो पाँच पाँच सौ साल, हजार हजार साल के पेड़ होते हैं उसके, तो उसका बीज बहुत छोटा होता है।
जी। जी।
तो उस टीलियोलॉजी का कॉन्सेप्ट बेसिकली ओक के पेड़ को लेकर के है, लेकिन वो बरगद के पेड़ पर उन्होंने हम लोगों को समझाया, क्योंकि अपने यहाँ बरगद ज़्यादा प्रचलित है। तो उन्होंने बताया कि हर उस ओक के बीज में वो पॉसिबिलिटी होती है, वो संभाव्यता होती है, प्रोबेबिलिटी होती है कि अगर अनुकूल परिस्थितियां, वातावरण मिले तो वो विशालकाय जो है ओक का वृक्ष या विशालकाय बरगद का पेड़ बन सकता है।
वही बात तो मैं आपसे कहा कि पढ़ाई है, खेल है, राजनीति है, भाई तमाम चीजें हैं ना, तमाम एक से एक फेल्योर लोग जो हम लोग साथ पढ़े फेल हो गए, आज हम लोग से बहुत आगे हैं।
जी।
और तमाम लोग बहुत हम लोगों से आगे थे, दिल से कमजोर थे, वो लोग आज असफल हो गए। वो न रोजगार पाए हैं, न न समाज सेवा क्षेत्र में, न राजनीतिक क्षेत्र में। तो विल पावर की भी बात होती है, आपको कैसा मोटिवेशन मिलता है, कैसा माहौल मिलता है, तो गार्जियन भी ध्यान दें बच्चों को माहौल हमेशा अच्छा मिले, फ्रेंड सर्किल उनकी अच्छी बने, पढ़ने वाले लड़के हों, खेलने वाले लड़के हों, या पॉलिटिक्स में भी हो तो उसमें भी मेहनत करें, आगे बढ़ सकते हैं।
एक आखिरी प्रश्न, क्योंकि आप पुलिस डिपार्टमेंट से हैं, इसलिए मैं ये आपसे आ, कहना चाहता हूँ, रिक्वेस्ट भी है मेरी, बच्चों में यूनिफॉर्म का जो डर है, पुलिस को वो अपना फ्रेंड कैसे समझें?
उनको आप क्या मोटिवेट करेंगे कि आप अच्छा काम करिए तो पुलिस आपको सहयोग करेगी, अच्छी व्यवस्थाएं उपलब्ध कराएगी, आपको इंटरेक्ट कराएगी?
देखिए, पुलिस दो तरह की थी आज़ादी के पहले। आज़ादी आज़ादी के पहले पुलिस का उपयोग उनको अपना स्वार्थ सिद्धि में अपनी हुकूमत को बर्बरतापूर्वक चलाने के लिए किया जाता था। तो पुलिस तो वही फिर ट्रांसफर हुई। तब से लगातार पुलिस अपने छवि को लेके तमाम तरह के सेमिनार करती है, कॉलेज में जाके बच्चों से बात करती है, sports करती है, कम्युनिटी पुलिसिंग इसको बोलते हैं कि हर जगह जा जाके हम लोग बताते हैं कि पुलिस आपका भाई, आपका पिता, आपका बेटा, आपका दोस्त, आप ही के परिवार का है। कहीं से पुलिस अलग से भर्ती नहीं होती, कहीं से वो नहीं, भय दिखाया जाता है। तमाम पिक्चरों में दिखाया गया कि पुलिस ऐसे है वैसे है। अब वो चीज़ें बदल रही धीरे धीरे, काफ़ी कुछ बदल चुकी हैं। जो थोड़ी बहुत बची हैं वो भी भविष्य में बदल जाएंगी।
चलिए, आपने बहुत अच्छे से हमसे बात किया। निश्चित तौर पर बच्चे आपको देखकर मोटिवेट होंगे, खेल के तरफ आगे बढ़ेंगे। इसके साथ ही अगर वो पुलिस डिपार्टमेंट में जाना चाहते हैं, अच्छे नागरिक बनना चाहते हैं, देश की सेवा करना चाहते हैं, सेना में जाना चाहते हैं, तो उसके लिए वो मोटिवेट होंगे और उनके पास sports के थ्रू भी एक ऑप्शन है, किसी सरकारी नौकरी में हो सकते हैं। आपने ललित उपाध्याय जी जो अभी ब्रॉन्ज मेडल जिन्होंने जीता है, हॉकी की टीम में थे वो, रामपाल को भी है।
इंटरनेशनल हॉकी रामपाल भी है यूपी का, उसको भी मिलने जा रहा।
तो जिस तरह से आपने बताया ये वाकई बच्चों के लिए बहुत बेहतर साबित हो सकता है। हमसे बात करने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद सर। देखिए, जिस तरह से DK Shahi साहब ने बताया, बच्चों के लिए बहुत महत्वपूर्ण है कि वह कैरियर ऑप्शंस में sports को भी रखें, क्योंकि sports अब बहुत बेहतर करियर भी दिला सकता है। इसके साथ ही साथ आप देश का, प्रदेश का नाम भी रोशन कर सकते हैं और पुलिस आपके लिए सदैव बेहतर कर रही है। आप इंटरेक्ट करें, कम्युनिटी पुलिसिंग की तरफ आगे बढ़ें, जिसको फ्रेंड पुलिसिंग कहते हैं, मित्र पुलिसिंग कहते हैं, उसकी तरफ आगे बढ़ रही है। तो कुल मिलाकर आपको एक बात समझ में आ ही गई होगी कि हम और हमारे इस चैनल का उद्देश्य यही है कि बच्चों में जागरूकता लाई जाए, sports के प्रति उनका ध्यान बढ़े, इसके साथ ही साथ वह अपने देश के लिए कुछ करने का जज्बा रखें और निराश तो बिल्कुल भी ना हो। यही हमारा उद्देश्य है। नमस्कार।